दोस्तों, बचपन के हेलीकॉप्टर कहे जाने वाले इस जीव के बारे में अगर आप लोग जान लोगे तो आपका दिमाग घूम जाएगा। सबसे पहला चीज तो आप लोग ये जान लीजिए कि ये धरती पे 30 करोड़ साल पहले से रह रहा है, मतलब कि डायनासोर से भी पहले से रह रहा है। इतना ही नहीं दोस्तों, ये सबसे पहले उड़ने वाले कीड़ों में से एक कीड़ा माना जाता है और ये उड़ने में इतना माहिर है कि ये सामने तो उड़ता ही है, साथ ही साथ पीछे भी उड़ जाता है। इसका दिमाग आप लोग देखिए और इसका आंख आप लोग देखिए, आंख बहुत ही बड़े साइज का है, ये 360 डिग्री देख सकता है। और दोस्तों ये उड़ते उड़ते हवा में ही अपने शिकार को कैच कर लेता है और ये ज़्यादातर मच्छर मक्खियों को पकड़ करके खाता है। दोस्तों ये काटता भी बहुत ही तेज है। इसके बारे में मैं आपको अनेकों खासियत बतलाने वाला हूं, लेकिन दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि क्या आप लोगों ने बचपन में इसे पकड़ा है और रस्सी बांध करके उड़ाया है कि नहीं उड़ाया है, और आप लोग अपने भाषा में इसको क्या बोलते हो। बहुत ही अलग-अलग और गजब गजब इसका नाम है। दोस्तों एक चीज़ तो आप लोग जान लीजिए कि ये अंडा देता है और अंडा कहाँ पानी में देता है। पानी के अंदर इसका अंडा चला जाता है और वो अंडा पानी के अंदर ही फूट जाता है और इसके जो बच्चे निकलते हैं ना, वो कुछ दिन पानी के अंदर ही रहते हैं, उसके अंदर ही तैरते हैं। जब वो एडल्ट होता है तब बाहर निकलता है, उसके बाद ये उड़ता है। तो आप लोग सोच सकते हो कि हवा में उड़ने वाला ये जीव कुछ दिन पानी में व्यतीत करता है। ये बहुत ही ज़्यादा गजब है, मुझे जानने के बाद मेरा भी दिमाग घूम गया था। और इसी के वजह से इसको वाटर इकोसिस्टम का इंडिकेटर भी कहा जाता है। जहां पर ये Dragonfly दिखाई पड़ते हैं, ऐसा माना जाता है कि उस नदी का या फिर उस पोखर का पानी ठीक ठाक है, साफ है। दोस्तों ये ज़्यादातर साफ पानी में ही अंडे देते हैं। दोस्तों हम लोगों ने बचपन में इसके साथ काफ़ी समय व्यतीत किए हैं, अब जब बड़ा हुए हैं तो ये जानने के बाद काफ़ी दुख हो रहा है कि इसके पेट में ही हम लोग रस्सी बांध दिया करते थे और फिर इसके पीछे पीछे दौड़ते थे और हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर बोलते थे। कुछ लोग तो इसके पीछे ये लकड़ी भी डाल दिया करते थे और इसी के वजह से इसको काफ़ी दुख होता था और कुछ समय के बाद इसकी मौत भी हो जाती थी। दोस्तों ये एक नहीं लगभग 5000 प्रजाति के हैं और सारे बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई पड़ते हैं। लेकिन दोस्तों वो बचपन वाला समय हमारा बीत गया है। लगभग 60% बच्चे अब वो खेतों में और अपना समय व्यतीत करना भूल गए हैं, बस मोबाइल में अपना समय व्यतीत करते हैं। और दोस्तों बच्चे ही नहीं बड़े लोग भी मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बड़े लोग बहुत ही समझदारी से इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए आप लोग हमारा ये वीडियो देख रहे हो, क्योंकि हमारे फेसबुक पेज पे ऐसे ही एक नहीं हजारों पशु पक्षी के बारे में जानने के लिए मिलता है। अगर आप भी एक नेचर लवर हो, Animal lover हो, बर्ड लवर हो, तो इस फेसबुक पेज को पोम टॉय अनुराग फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए, ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। फॉलो करने का एक भी रुपया नहीं लगता है, ऐसा ही फॉलो होगा ऊपर। और अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब करने का भी एक रुपया नहीं लगता है। हम लोग मिलते हैं ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।